नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए आप सभी लोग की ये जो एजुकेशन की श्रृंखला हम अलग से साइड से दिखाते हैं, पढ़ाते हैं, उसमें हम आप सभी लोग को बता दें, हालांकि चैनल पे जैसे मैंने यूपीएसआई की पूरे सिलेबस को पूरा कंप्लीट करवा दिया था, उस पर काफ़ी ज़्यादा व्यू आता है, काफ़ी हद तक लोगों ने देखा, पसंद किया और आने वाले समय में जब जब यूपीएसआई के एग्ज़ाम होंगे उससे लोग पढ़ते ही रहेंगे। निःशुल्क चैनल के माध्यम हमने अपलोड कर दिया था। और दूसरी चीज़ बता दें, कुछ महत्वपूर्ण मुद्दाएं जैसे होती हैं करंट के, तो वो भी हम आपको एक से, अ, सेशन बना करके अपलोड करते रहते हैं। आपको बता दें, चैनल की तरफ से जो न्यूज़ दिया जाता है वो हमारा एक अलग काम है, वो बराबर जो भी महत्वपूर्ण समाचार होगी, इम्पोर्टेंट अपडेट्स जो होंगे, जो भी आप सभी लोग को भ्रमित करने वाले समाचार होंगे, उनको बिल्कुल क्लियर करके सारी चीज़ें आपको बताई जैसे जाती थी वैसे बताई जाती रहेंगी। लेकिन इस अब जो हम पढ़ा रहे हैं चीज़ों को, उनका नाम हम UDNEDUCATION रख रहे हैं। उसी UDNEDUCATION के माध्यम से आप सभी लोग की जो सिलेबस है यूपीएससी की और, अ, यूपी PCS की, वो सारी चीज़ें कवर करी जाएंगी। और साथ में जो भी करंट के मुद्दा होंगे या जो भी एग्ज़ाम के लिए कुछ टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं तो उसमें वो मैटर रहेगा। तो इस सेशन का नाम हमारा होगा UDNEDUCATION। आइए आज हम इसी श्रृंखला में फिर आप सभी लोग का भूगोल चल रहा है। भूगोल में जैसा कि बिल्कुल एकदम महेश वर्णवाल की पूरी नोट्स हम आप सभी लोगों को अपने भाषा में बिल्कुल क्लियर करके दे रहे हैं, टॉपिक्स बाय टॉपिक। और ये अध्याय एक ब्रह्मांड में, ये दूसरा सब टॉपिक्स है जिसमें बिग बैंग सिद्धांत है। इसके पहले मैंने सिद्धांतों के विषय में बताया कैसे होगा। अब आएंगे कुछ सिद्धांत के विषय में जानेंगे। ऐसे करके क्रम से कुल तेरह बारह सब टॉपिक्स हैं जिनको हम क्लियर कर लेंगे। अध्याय चैप्टर वन खत्म हो जाएगा और बहुत छोटे-छोटे होंगे, चार से पाँच छः मिनट के हर एक वीडियो आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। फैक्ट के साथ में हम आप सभी लोग साथ रखते चलेंगे। तो चलिए देखते हैं बिग बैंग सिद्धांत। स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये कुछ इसी रूपरेखा में बिग बैंग सिद्धांत की, अ, थ्योरी प्रस्तुत की गई है। इसके विषय में जानेंगे हम लोग। देखिए, ब्रह्मांड की उत्पत्ति में यह सर्वाधिक मान्य सिद्धांत रहा है और इस सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वो बेल्जियम के खगोलशास्त्री जॉर्ज, देखिए जॉर्ज लेमेत्रे कई जगहों पे होता है और जॉर्ज लेमेंटर, अगर आप गूगल पे जॉर्ज लेमेंटर भी सर्च करते हैं तो भी जॉर्ज लेमेत्रे ही आता है। जॉर्ज लेमेत्रे सर्च करेंगे तो भी वही आएगा। तो इन्होंने ही उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में किया है। आपको बता दें, पूर्व ब्रह्मांड एक विशाल अग्निपिंड था।
पंद्रह अरब वर्ष।
जिसका निर्माण जो पूरा ब्रह्मांड था इसके पहले जैसे ब्रह्मांड हम आपसे लोग देखिए, हम बिल्कुल इसीलिए सीक्वेंस से चल रहे हैं क्योंकि आपको समझने में काफ़ी आसानी हो और आपका पुराना ज्ञान और आपको ये डीपली जो ज्ञान ले रहे हैं जिससे आप सब लोगों को काफ़ी आसानी होने लगेगी। तो पंद्रह अरब वर्ष पूर्व ब्रह्मांड एक विशाल अग्निपिंड था जिसका निर्माण भारी पदार्थों से हुआ था। फिर इसी थ्योरी में बताते ही हैं कि अचानक से ब्रह्मांड में भाई विस्फोट हुआ, ब्रह्मांडी विस्फोट या बिग बैंग विस्फोट हुआ, जिसके कारण पदार्थों का बिखराव हुआ। देखिए दोस्तों, नोट्स अपना अपना बनाते चलिएगा, आप सभी लोग ये जान लीजिए, ये महाज्ञान प्राप्ति हो रही है आप सभी लोगों को, कहीं नहीं मिलेगा। ये सुविधा हम इसीलिए लेकर के आते हैं आप सभी लोग, जैसे यूपीएसआई में कई छात्र ऐसे थे जिनके पास बुक नहीं थी, नोट्स नहीं थी, हमने सारी चीज़ें क्लियर कराई निःशुल्क। ऐसे निःशुल्क यहाँ पे जिन लोगों के पास बुक खरीदने के पैसे नहीं है या फाइनेंशियल दिक्कत है, छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से उनका पूरा सिलेबस कवर करा देंगे। तो चलिए दोस्तों देखिए, ब्रह्मांडी विस्फोट हुआ या इसको बिग बैंग विस्फोट भी हुआ बोलते हैं, जिसके कारण पदार्थों का बिखराव हुआ, जिससे काले व सामान्य पदार्थ निर्मित हुए और इन्हीं के समूह से अनेक ब्रह्मांडी पिंडों का सृजन हुआ। पदार्थों का जमाव और इससे इनके आकार में भी वृद्धि हुई। भाई जब विस्फोट हुआ तो जमाव हुआ, तो जिससे इनके आकारों में भी वृद्धि हुई, मतलब आकार बढ़ते गए। और इसी प्रकार आकाश गंगाओं का भी निर्माण हुआ। देखिए हम आप सभी लोग बिल्कुल एकदम ये बिग बैंग थ्योरी का ही पूरा डायग्राम दे रहे हैं। एक विस्फोट हुआ जिससे चीजें बढ़ती चली गईं, ठीक है। इसी प्रकार आकाश गंगा का भी निर्माण हुआ। इसमें पुनः विस्फोट से निकले पदार्थों के समूहन से बने असंख्य पिंड जो हुए वो तारे कहलाए। देखिए क्रम से चल रहे हैं। पुनः विस्फोट से निकले पदार्थों के समूह से बने असंख्य पिंड जो कि तारे कहलाए। इसी क्रम में ग्रहों व उपग्रहों का भी निर्माण हुआ। इसी प्रकार ब्रह्मांडी विस्फोट या बिग बैंग परिघटना से ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई और तभी से ब्रह्मांड में निरंतर विस्तार जारी रहा। आकाश गंगा किसे कहते हैं, कैसे है, आगे सारी चीजें हम डिस्कस आप सभी लोग से करते चलेंगे। ब्रह्मांड के रहस्य को जानने के लिए 30 मार्च 2010 को European Centre for Nuclear Research यानी सर्न ने, C E R N, CERN ने जिनेवा में पृथ्वी की सतह से 100 फीट, जिनेवा में पृथ्वी की सतह से, जिनेवा में पृथ्वी की सतह से 100 फीट नीचे व 27 किलोमीटर एक लंबी सुरंग में लार्ज हैड्रन कोलाइडर यानी कि L H C, L H C नाम का एक ऐतिहासिक महाप्रयोग किया गया। इसमें हजार से भी अधिक वैज्ञानिक शामिल थे, जिनकी संख्या हजार से भी अधिक थी। इस महाप्रयोग में प्रोटॉन बीमों को लगभग प्रकाश की गति से टकराया गया और हिग्स बोसान और हिग्स बोसान हिग्स बोसान के निर्माण का प्रयास किया गया। क्या होता है हिग्स बोसान, अभी हम आपको बिल्कुल सारी चीजें क्लियर करेंगे। यह प्रयास इसलिए किया गया कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधित अनसुलझी धारणाओं की परख की जाए, जिसे अब तक हम लोग डार्क मैटर, डार्क एनर्जी, एक और डायमेंशन व गॉड पार्टिकल के नाम से भी जान रहे थे। अवधारणा ऐसी है कि गॉड पार्टिकल के नाम से जाना जाने वाला हिग्स बोसान को ही ब्रह्मांड के रहस्य को छुपे होने के लिए जाना जाता है। इसी को सबसे बेसिक यूनिट माना जाता है, हिग्स बोसान को ही सबसे बेसिक यूनिट माना जाता है। आइए हम आप सभी लोगों को हिग्स बोसान और गॉड पार्टिकल को क्लियर कर दें। क्या होता है गॉड पार्टिकल? देखिए, गॉड पार्टिकल हिग्स बोसान कण को ही कहा जाता है। आपको बता दें, सृष्टि की रचना इसी कण के बदौलत हुई है। जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया कि इसी को सबसे बेसिक यूनिट भी माना जाता है। उन्नीस सौ तिरानवे में नोबेल पुरस्कार विजेता भौतिकविद लियोन लेडरमैन ने द गॉड पार्टिकल नामक एक किताब भी लिखी। ठीक है, अब हिग्स बोसान को क्लियर कर दें आपको। भार व द्रव्यमान वो चीज है जो कोई चीज अपने अंदर रख सकता है, ये हिग्स बोसान। अगर कुछ नहीं होगा तो फिर किसी चीज के परमाणु उसके भीतर ही घूमते रहेंगे और जुड़ेंगे ही नहीं।
इसी सिद्धांत के अनुसार हर खाली जगह में एक फील्ड बना हुआ है जिसे हम हिग्स फील्ड का नाम दिया गया। इस फील्ड में कण होते हैं जिन्हें हिग्स बोसान का नाम दिया गया। इसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के भी अणु उपस्थित हैं। तो उम्मीद करते हैं पॉइंट आपका क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं। इसी क्रम में दोस्तों हम बता दें आपको एलएचसी जो एक महाप्रयोग किया गया था उसको 2013 में बंद कर दिया गया और 2013 में इसको बंद कर दिया गया और पुनः इसको 2015 में प्रारंभ किया गया। तो ब्रह्मांड में अनु, अनुमानतः 100 अरब आकाशगंगाएं हैं। आकाशगंगा को क्लियर कर दें आपको हम। आकाशगंगा असंख्य तारों का एक विशाल पुंज होता है जिसमें केंद्रीय बल्ज, ध्यान दीजिएगा केंद्रीय बल्ज, बल्ज क्या होता है इसको अभी हम आपको बिल्कुल क्लियर कर देंगे आगे। शब्दों को ध्यान दीजिएगा, उसको चाहे हाईलाइट करते चलिएगा, चाहे काले हेडिंग से लिख लीजिएगा ताकि आपको क्लियर होता रहे। वह तीन घूर्णनशील भुजाएं होती हैं जो अनेक तारों से निर्मित होता है। बल्ज क्या होता है? आकाशगंगा के केंद्र जो होता है उसी को हम बल्ज कहते हैं, ठीक है। इसी केंद्र में तारों का संकेंद्रण सबसे सर्वाधिक होता है। आकाशगंगा में गैसों के समूह भी होते हैं। एंड्रोमेडा हमारी आकाशगंगा के सबसे निकट की आकाशगंगा है और हमारी आकाशगंगा है, मंदाकिनी है। तो एंड्रोमेडा हमारी आकाशगंगा के सबसे निकट की आकाशगंगा है जो 2.2 मिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। प्रकाश वर्ष किसी भी जगह से, जैसे ये आपका पृथ्वी हो गया, ये सूर्य हो गया, जो ये दूरी होती है यही प्रकाश वर्ष की दूरी होती है। और प्रकाश वर्ष की दूरी की भी मैंने आप सभी लोगों को डायग्राम पहले वाले चैप्टर ब्रह्मांड जब पढ़ा रहे थे उसमें दिखा दिया था। और हमारी आकाशगंगा को मंदाकिनी कहते हैं, ये आप सभी लोग जानते हैं, बता दिया हमने। मंदाकिनी का जो आकार है वो स्पाइरल सर्पील प्रकार का है, ठीक है, जिसमें नए व पुराने तारे भी सम्मिलित हैं। इसी क्रम में आगे आप सभी लोग का मिल्की वे आता है। मिल्की वे एक तारों का एक समूह है जो रात में दिखाई पड़ता है, वह हमारी आकाशगंगा का ही भाग है। जब भी मैं हमारी आकाशगंगा कहूं तो मंदाकिनी आप सभी लोग दिमाग में बैठाएंगे। नेक्स्ट इसमें पॉइंट आप सभी लोग का आर्यन नेबुला हमारी आकाशगंगा का शीतल व चमकीलो तारों का समूह है।
और सूर्य के विषय में अगर हम बात करें तो सूर्य हमारी आकाशगंगा का सिर्फ और सिर्फ एक तारा है, जो हमारी आकाशगंगा का 20 करोड़ वर्षों से भी अधिक समय से परिक्रमा कर रहा है। इसी क्रम में आपका प्लेनेमस जुड़ा हुआ है, जिसको हम जुड़वा पिंडों का समूह भी कहते हैं। साइरस या डॉग स्टार पृथ्वी से 9 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है और यह सूर्य के दो गुने द्रव्यमान वाला तारा है और यह सूर्य से 20 गुना अधिक चमकीला भी है, जो रात्रि में दिखने वाले तारों में सबसे अधिक चमकीला है। कौन सा? साइरस या डॉग स्टार। सूर्य के सबसे निकटतम तारा कौन सा है? वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सूर्य के सबसे निकटतम जो तारा है वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, जो सूर्य से लगभग 4.3 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। इसी क्रम में गैलीलियो ने सन 1609 ईस्वी में 1609 ईस्वी में पहली बार दूरबीन से रात में आसमान का अध्ययन किया और बताया कि आसमान में कुछ ऐसे भी तारे हैं जिन्हें हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं, नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं। और बात करें मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप यानी मास्ट की, तो यह एक दूरबीन है जिसको इसरो ने 2015 में बनाया था। उस समय यह दुनिया की सबसे बड़ी दूरबीन थी, लेकिन चीन ने ही 500 मीटर रिफेलिकल रेडियो टेलीस्कोप यानी फास्ट बनाया, जो दूरबीन विश्व का सबसे बड़ा दूरबीन हुआ। और इसी दूरबीन से ही केपलर भी पीछे छूट गया। दोस्तों, उम्मीद करते हैं बिग बैंग थ्योरी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये जो विस्फोट हुआ, इस विस्फोट में हमको गॉड पार्टिकल हिग्स बोसान कैसे आया, हिग्स बोसान को ही हमको बेसिक चीज़ें, सारी चीज़ें हिग्स बोसान में ही हैं, ये सारी चीज़ें क्लियर हुई। आकाशगंगा क्लियर हुआ, मंदाकिनी क्लियर हुई, आकाशगंगा में तारों के समूह जितने भी चीज़ें बनते हैं वो सारी चीज़ें क्लियर हुई हैं हमारा बिग बैंग थ्योरी में। इसी में, इसी क्रम में दो सिद्धांत और महत्वपूर्ण है जिसको हम आप सभी लोगों को बताएंगे। फिर आप सभी लोग का अगला इसमें चैप्टर होगा तारों से संबंधित, उनके जीवन चक्र, जन्म और मृत्यु से संबंधित। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।